सर जो तेरा चकराए या दिल डूबा जाए, आजा प्यारे पास हमारे, काहे घबराए काहे घबराए। class 9th के हो तुम स्टूडेंट, है हर तरफ सब बंद, कहाँ को जाए कैसे पढ़े कोई ये बताए, काहे घबराए काहे घबराए। आप class 9th के स्टूडेंट हो और घबराहट हो रही है कि कहाँ जाएं, कैसे पढ़े, what exactly is the process to study for class 9th। जानते हैं class 9 जरूरी है, सभी कहते हैं class 9th मतलब बच्चा बड़ा हो गया है, बट अब करे क्या, हमें समझ ही नहीं आ रहा कहाँ से पढ़े, कैसे पढ़े, कितना पढ़े, किन किन चीजों का ध्यान दे, what exactly we need to do. बहुत सारे पेरेंट्स और बच्चे इस कंफ्यूजन में हैं कि कैसे हम हमारे बच्चे को फ्यूचर के लिए कैसे डिसीजन ले, which way to go, how to make them serious for study and what exactly my child wants to do, ये पता कैसे चले। इन सभी सवालों के जवाब ढूंढने में, इस जद्दोजहद में बच्चे भी लगे हुए हैं और पेरेंट्स भी। सो, आज मैं पूजा आपकी मदद करने वाली हूँ इस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में। सो, आज हम डिस्कस करेंगे कि how to study for class 9th, किन किन बातों का ध्यान रखना है, class 9th क्या रोल प्ले करेगी आपके बच्चे की जिंदगी में। Students, what exactly is going to change in your class 9th, क्या डिफरेंस होने वाला है, अब तक की पढ़ाई और अब की पढ़ाई में क्या बदलेगा, किन किन बातों का ध्यान रखना है, क्या मुझे अवॉइड करना है, डरने की या घबराने की बात तो नहीं है, मुझसे हो पाएगा कि नहीं। बच्चे के मन में ये घबराहट और ये डर दिखती है और बहुत सारे बच्चे पढ़ाई को बहुत ज़्यादा नेग्लेक्ट भी करने लगे होंगे। और जो बच्चे सीरियस हैं और पढ़ना चाहते हैं उनको किसी न किसी तरह की उलझने या डिफिकल्टीज आ रही होगी। So let's discuss and I will try to help you out and see a clear path in front of you. आपके आगे अगर धुंधला रास्ता हो, आपको रास्ता तो साफ है, नजर धुंधली हो जाती है। नजर को बस साफ करने की देर है। यू जस्ट नीड टू, वो सामने जो मिट्टी लगी है उसे साफ कर दीजिए and things will be crystal clear my dear friends. तो चलिए मदद करती हूँ मैं आपकी और उन सभी बच्चों की जो चाहते हैं class 9th में कुछ करना और बहुत सारी डिफिकल्टीज या questions are there in their minds due to which they are not going to और not able to move forward. चलिए सबसे पहले बच्चों मैं ये कहना चाहूंगी, अगर आपके दिमाग में ये सवाल है how to study for class 9th, तो सबसे पहले जो काम करने की जरूरत है वो है class 9th की इंपॉर्टेंस को समझना होगा। इतनी क्यों जरूरी है class 9th? बाकी क्लासेस भी हम पढ़ लेते थे, स्कूल जाते थे, सिलेबस होता था, हम पढ़ लेते थे, एग्जाम दे के आ जाते थे एंड इट वाज फाइन।
But what exactly, what role will class 9th play? So I will let you know guys, class 9th की इंपॉर्टेंस को समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे ज़रूरी चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट बात, class 9th आपको, class 9th आपको एक कॉन्फिडेंस देगा। कॉन्फिडेंस क्यों ऐसे? क्योंकि अगर class 9th आपकी अच्छी होती है तो you gain lot of things. आपकी क्लास 8 तक की जो भी बुरी आदतें हैं वो सारी अब रिफ्लेक्ट होंगी। अब तक जितनी गलतियां कर ली थी उससे कोई दिक्कत नहीं है, बट अब अगर गलती कर जाओगे ना तो आपको बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा भुगतान भरना पड़ सकता है। आपको कॉन्फिडेंट फील करना है अगर class 9th में, तो जो भी आपके वीक एरियाज हैं, बहुत बच्चों को जब डिक्टेट किया जाता है तो लिखना ही नहीं आता है, स्पेलिंग मिस्टेक्स हो जाती है, रट रट के पढ़ने की आदत है, एग्जाम आते ही डरने लगते हैं, हाथ पैर फूलने लगते हैं, you start getting scared. Class 9th में अब तक जो भी आपने, जो भी प्रॉब्लम्स आपको थी वो सारी प्रॉब्लम्स आपको ओवरकम करनी होगी। You will have to overcome your fear. सारी प्रॉब्लम्स, पढ़ने की आदत हो, टिक के बैठ के टाइम स्पेंड कर कर एफर्ट लगाकर चीजों को समझने की आदत हो, you need to put efforts, you need to increase your efforts. Time देना पड़ेगा। क्लास 8 तक आप छोटे बच्चे थे जिसको डांटा जा सकता था, फटकारा जा सकता था और समझाया जा सकता था। अब class 9th में students, you are a matured individual now. आप चीजें समझने लगोगे और उन आदतों को आपको, जो आपकी अच्छी आदतें हैं वो आपको बहुत आगे ले जाएंगी। और मैं इसीलिए कह रही हूँ कि class 9th आपको कॉन्फिडेंस देगा, क्योंकि class 9th में people will start expecting maturity from you. Okay, इसके बारे में भी बताऊंगी मैं, एक्सपेक्टेशंस जो आपसे हो जाएंगी। class 9th की सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो class 9th जो ये साल है ना, ये ना आपको चेंज कर देगा, आपको बहुत सारी नई चीजें सिखाएगा, नया नजरिया देगा। Your approach for studies will change in this year, and this happens because you are close to board examination. इसकी इंपॉर्टेंस सबसे बड़ी ये है कि आप बोर्ड एग्जाम से सिर्फ एक ही कदम पीछे हो मेरे प्यारे बच्चों, सिर्फ एक ही कदम पीछे हो आप बोर्ड एग्जाम से, ओनली वन स्टेप बिहाइंड। तो यहां पर आपको तैयारी करनी होगी पूरे बहुत सारे बड़े कंपटीशन को टक्कर देने की, और आपके पास ये पूरा साल है to improve yourself, to decrease your mistakes and increase your strengths. ये वक्त है आपके पास। class 9th की इंपॉर्टेंस को समझिए, जितनी गलतियां करनी है ना उन गलतियों को करके उनसे सीखना भी है, क्योंकि वक्त नहीं है हमारे पास आगे जाकर। You have to improve yourself now because important it is to know exactly where you stand. Teacher का पढ़ाना जितना जरूरी है उतना ही जरूरी स्टूडेंट का पढ़ाया हुआ समझकर एग्जाम में लिख पाना है।
आपका पहला स्टेप है बच्चों समझना। बिना समझे कोई काम नहीं हो सकता। class 9th में जो चीज आपको पढ़ाई जाएगी वो सिर्फ class 9th में ही नहीं आएगी। आप सोच रहे होगे मैम एट्थ में हमने पढ़ा, एट्थ का फाइनल एग्जाम दे दिया और रिजल्ट आ गया। class 9th में जो पढ़ोगे, class 9th का फाइनल एग्जाम में जो लिखोगे, ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो चैप्टर्स हैं, class 9 तक सीमित नहीं है। क्लास 10th में, का क्लास 11th में, and moving on in your coming classes also you will be using these concepts. एक साल की पढ़ाई नहीं कर रहे हो, आगे की सारी पढ़ाई की नींव अभी बनने वाली है। You are going to make a strong foundation of yourself now. It is very important to understand that कि ये class 9th एक वो ब्रिक बनेगी जो आपकी बिल्डिंग की नींव को स्ट्रॉन्ग करेगी, और ये ईंट अगर कमजोर रह गई तो आपका फ्यूचर का, सक्सेस का जो बहुत प्यारा आलीशान महल है वो डगमगा सकता है, उसकी नींव हिल सकती है। नींव बनाने का वक्त अभी है, सही वक्त यही है। और इस वक्त की कीमत को समझकर, इसकी इंपॉर्टेंस को जानकर, class 9th इतना जरूरी है क्योंकि 9th में काम आएगा, आगे जाकर काम आएगा। और 8th और 9th का जो वेरिएशन आता है ना, चेंज जो आता है लेवल का, you are going to be one level higher now, and this level is one of the most important level of your future. It is your career building year my dear students. अभी आगे क्या करोगे आप सोचना शुरू करोगे, अपनी गलतियों को, अपने आप को ह्यूमिलिएशन से बचाने की कोशिश करोगे। आप बड़े होगे, आपकी चीज़ें, आसपास की चीज़ें, अपनी सराउंडिंग्स को समझोगे, and yes you will become a more matured person now. आप गलतियां करोगे तो ज़्यादा नजर आएंगी, गलतियां नहीं करोगे अच्छाई होगी वो भी साफ नजर आएगी। I am telling to you once again, अभी एक स्टूडेंट पर जब वो class 9th में आ जाता है, when a student reaches class 9th, suddenly everybody around, mummy, पापा, भाई, बहन, चाचा, चाची, पड़ोसी, सब लोग अचानक से बच्चे से उम्मीदें करने लगते हैं। बच्चा बड़ा हो गया है, अब बच्चे के नंबर कैसे आ रहे हैं। अब तक आप जितना भी स्कोर करते हैं, जो भी मस्ती करते हैं, बच्चा है कोई बात नहीं, पर अब उम्मीद की जाएगी आपसे कुछ बड़ा करने की। क्या बनना चाहते हो बेटा, class 9th में आपसे पूछा जाता है। और अगर आप कोई गलती करते हो, इतना बड़ा हो गया अब भी ये गलती करता है, लिखना भी नहीं आता इसको ठीक से, देखो इसकी हैंडराइटिंग कैसी है, इतना बड़ा हो गया। 8 तक जो सारी बातें नजरअंदाज कर दी जाती थी, class 9th में वही बातें, उन्हीं बातों पर आप पे ताना मारा जाएगा बच्चों, क्योंकि अब आप बड़े हो गए हो, ये एक्सपेक्ट किया जाता है। अचानक से 8 कंप्लीट होके 9th में आने के बाद बच्चा समझदार चाहिए सभी को, मैच्योर चाहिए, इंटेलिजेंट चाहिए, गलतियां जितनी करनी थी कर ली, अब भाई पढ़ाई पे ध्यान दो, ऐसे कहेंगे लोग आपसे। एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आप ना ही सिर्फ स्कोर अच्छा करो बल्कि आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी में एक मैच्योरिटी नजर आए। क्या नजर आए? एक मैच्योरिटी नजर आए। और class 9th में पूछने लगते हैं बच्चों से, क्या बनना है, कहाँ जाना है, आगे क्या करना है लाइफ में, what are the, what exactly you want to do in future, क्या आपने डिसाइड किया है? ऐसे पूछने लगते हैं। अब वक्त है अपने फ्यूचर को बनाने का। अब आप में इतनी समझ हो जाएगी बच्चों कि आप डिसाइड कर सको कि किस तरफ जाना है। Now you are not a small child, you have reached the age of adolescence, and this adolescence give you lots of fun, masti and also energy which you need to place in a right channel. आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि अब आप थोड़ा सा बचपना कम करें, मेहनत ज़्यादा करें, ध्यान ज़्यादा लगाएं और स्कोर तो बहुत ही अच्छा करें। इन सभी एक्सपेक्टेशंस को पूरा करना होगा। खुद की एक्सपेक्टेशंस भी आपकी होगी अपने आप से, पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन होती है, और इन एक्सपेक्टेशंस को पूरा करने के लिए आपकी तरफ से एफर्ट बहुत लगेगा। ये जो सक्सेस की जो ट्रॉफी है ना, ये ऐसे ही नहीं मिलने वाली। ये जो स्टेप्स चढ़ने पड़ते हैं ना वहां तक पहुंचने के लिए, class 9th ये पहला स्टेप है। कॉन्फिडेंटली, पॉजिटिवली अगर class 9th का स्टेप आप कंप्लीट करके 10th की ओर बढ़ते हो तो देखना कॉन्फिडेंस ही अलग है। जीत के आए हो बाजी, ऐसा लगेगा आपको, और वो खुशी आगे बढ़ने की, उसका मजा ही कुछ और है। class 9th डगमगा गई तो चेहरा निराश, और 10वीं में डर, पता नहीं क्या होगा, मुझसे हो पाएगा कि नहीं, ये भगवान बोर्ड एग्जामिनेशन। बेटा एक बात बता देती हूँ आपको, सीक्रेट है, कईयों को पता होती है पर उसको नजरअंदाज कर देते हैं, डरते रहते हैं class 10th, class 10th, but actual में class 9th का सिलेबस बच्चों क्लास 10th से ज्यादा है। You need to understand that class 10th में तो सिर्फ बोर्ड एग्जाम का डर है, सिलेबस कम है, पर class 9th में सिलेबस भी ज्यादा है, मेहनत भी ज्यादा है, समझदारी भी ज्यादा लगानी पड़ेगी, बेवकूफी नहीं कर पाओगे, और कर ली तो नुकसान ज्यादा हो जाएगा। आसपास के लोग जब आपसे एक्सपेक्ट करने लगते हैं, सबकी नजरें जब आप पर हो, तब आप कैसा परफॉर्म करोगे ये देखना जरूरी है। आप अपने कमरे में पढ़ाई करो, एक टेस्ट दो और अच्छे नंबर आ जाए, कौन जानता है, सिर्फ आप जानते हो। बट जब प्रॉपर कंपटीशन में अच्छा सिलेबस, डिफिकल्ट टेस्ट सही दोगे, अच्छा दोगे, अच्छे नंबर लाओगे, तो कितनी खुशी होगी। और अब वही होने वाला है। Syllabus vast, level will be higher, things will be difficult and you need not be scared. पता है क्यों डरना क्यों नहीं है हमें? क्योंकि हमें सिर्फ एक काम है करना, और वो है कॉन्सेप्ट को है क्लियर करना। ऐसा क्यों है अगर ये समझ आ जाएगा तो बताइए वक्त आने पर क्या नहीं बता पाओगे? लिखना हो तो क्या नहीं लिख पाओगे? कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है। एक बार कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी मिल जाएगी ना बच्चों, तो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि चीजें कितनी सिंपल हो जाएंगी। I would like to tell you one thing, simple concepts Simple concepts are difficult to forget. कोई चीज भूलनी, अगर आप कोई चीज भूलनी, बहुत आसान है ना कोई चीज भूल जाना, पर अगर उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो नहीं भूलोगे उसे। एक बार जब टीचर कुछ समझाए और आपको समझ में आ जाए, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, तो फिर क्या उसे भूलोगे आप? नहीं। प्रॉपर रिवीजन करते रहे टाइम टू टाइम तो आप उस कॉन्सेप्ट को नहीं भूलोगे मेरे प्यारे बच्चों। Simple concepts are difficult to forget. अब आप बोलोगे मैम बात तो ठीक है, कॉन्सेप्ट सिंपल है, हम समझ जाएंगे और फिर भूलेंगे नहीं, पर डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स का क्या करें? यही तो हमारा काम है बच्चों। डिफिकल्ट को हम बनाएंगे आपके लिए simple. Difficult can be made simple with efforts, consistent efforts, constant efforts. एक दिन में कुछ नहीं होगा, एक रात में भगवान आके आपके ऊपर बारिश नहीं करने वाला। अरे वाह बच्चा, भगवान तेरी हर इच्छा पूरी करे, तू क्लास में टॉप आए, नहीं होगा ऐसा। आपको रेगुलर हर दिन मेहनत करनी पड़ेगी, रोज घिसना पड़ेगा, रोज पढ़ना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, भूल जाएंगे जो चीजें उन्हें याद करते रहने पड़ेगी, तब जाके उम्मीद की जा सकती है। और एग्जाम से पहले डरे बिना कॉन्फिडेंटली पॉजिटिव एटीट्यूड से जो दिमाग में है वो सही तरीके से लिख पाए अगर, तब जाके आप वो चाह सकते हो। बट अगर बीच रास्ते में ही डगमगा गए, रट रट के रट रट के पढ़ पढ़ के आप पहुंचे, तो बताइए बत्ती गुल और क्या होगा भला। मानती हूं कि कॉन्सेप्ट सिंपल बनाने में जोर लगता है, कोई भी कॉन्सेप्ट को समझने में वक्त लगता है, एफर्ट लगता है, टीचर का भी और स्टूडेंट का भी। और मैं जानती हूं कि बहुत सारे पेरेंट्स इनबिल्ट टीचर्स होते हैं, अपने माँ बाप से पढ़ने की आदत बहुत सारे बच्चों को होगी, स्पेशली देयर मदर्स, क्योंकि वो उनके साथ ज्यादा समय बिताती है। और कुछ बहुत ही नॉलेजेबल फादर्स होते हैं जो बच्चों के लिए एक्स्ट्रा टाइम स्पेंड करते हैं ताकि वो उन्हें पढ़ा सकें। बट बच्चों, माँ बाप हमेशा आपके साथ रहे, यही हम चाहेंगे। But at the end you also need to face this world alone, और उसकी तैयारी भी करनी होगी। हमेशा हर वक्त हर सवाल में वो आपके साथ हो जरूरी नहीं, तो आपको तैयार होना होगा। अब अब याद रखिए, हमेशा डंडा लेके पीछे खड़े रहना अब ना हो पाएगा। आपको खुद सक्षम बनना होगा। You need to be capable enough and do things what are right for you. और समझिए, अभी इस उम्र में, इस क्लास में सबसे जरूरी आपके लिए है बच्चों कॉन्सेप्ट का क्लियर होना, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट्स आपको आ-, आपको आगे जाकर बहुत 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 काम आएंगे। सो ये जो कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने की राह आपको टेढ़ी मेढ़ी लग सकती है, डरावनी लग सकती है, हे भगवान मेरे तो समझ ही नहीं आ रहा, सब सर के ऊपर से चला गया। ये एक लाइन बोलना बहुत आसान है, टीचर की बात ध्यान से सुनना, समझने की कोशिश करना, एक टीचर से अपना रैपो बिल्ड कर लेना और फिर पढ़ाई करने में मजा ही अलग है। और फिर रिजल्ट निश्चित है, क्योंकि जब टीचर और स्टूडेंट दोनों कड़ी मेहनत करे, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपना बेस्ट देंगे तो जीत तो होनी ही है। तो कॉन्सेप्ट्स की इंपॉर्टेंस को समझिए, रटना नहीं है। You just need to clear your concepts. और ये हो गया अगर, तो फिर हर मुश्किल आसान हो जाएगी। मुश्किल कॉन्सेप्ट को सिंपल बना दिया तो सिंपल कॉन्सेप्ट आप समझ गए और बात बन गई, हाँ या ना? हो जाएगा ना ये बात। अब बच्चों, जब मैंने कहा कि कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने जरूरी है, क्यों जरूरी है मैम? जब पढ़ के नंबर रट के नंबर में लाऊँगा तो फिर क्यों मेरा दिमाग खराब कर रहे हो आप? क्यों पढ़ना है मुझे ये सब? क्यों समझना है ये सब? एकेडमिक्स में नंबर अगर मुझे रट के मिल जाएँगे तो क्यों मैं समझने की, कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने का मैं क्यों इतना एफर्ट डालूं? एग्जाम के दो दिन पहले सिलेबस बता देना, उसको ध्यान से दिन रात बैठ के मैं रट लूँगा और नंबर आ जाएँगे। मुझे नहीं समझना, ऐसे बच्चे भी होते हैं। I don't want to understand concepts, there is no need of understanding concepts, I can do things well. बच्चों समझिए एक बात को, short term goal, long term goal. आप क्या कुछ दिन खुश रह के जिंदगी भर दुखी रहना चाहते हैं या कुछ दिन मेहनत करके जिंदगी भर खुश रहना चाहते हैं? तो अगर जिंदगी भर की लॉन्ग रन की खुशी चाहिए तो शॉर्ट टर्म मेहनत, डेडिकेशन और एफर्ट्स तो डालने पड़ेंगे। आपको एकेडमिक्स में स्कोर करना है, मार्क्स लेके आने हैं, बिल्कुल बहुत जरूरी है ये। और एक चीज और जरूरी है, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ, अगर आपको चीज ठीक से समझ नहीं आई, तो जब वो दसवीं में आएगी, ग्यारहवीं में आएगी, बारहवीं में आएगी, क्या बोलोगे? नाइन्थ का याद नहीं है, दोबारा बताना अच्छा लगेगा क्या ऐसे बोलते हुए? सोचिए, नहीं लगेगा ना। तो इसीलिए आपको समझदार बनना है और क्या करना है, सिर्फ एक काम, ध्यान लगाकर हर लेसन को, हर कॉन्सेप्ट को घोट के पीना है। अच्छे से अच्छा टीचर आपको मिल जाएगा ना अगर, तो फिर आप अपनी मेहनत करोगे, टीचर अपनी मेहनत करेगा और चुटकियों में काम होगा। और ये चुटकी मारने में जोर लगता है, सबको नहीं आती है चुटकी बजानी, इतनी आसान नहीं है कॉन्फिडेंटली ये कहना कि तुम्हारा काम हो जाएगा। जोर लगता है, वक्त लगता है, एफर्ट डालना पड़ता है और वो हम सब मिलकर जरूर डालेंगे। We are there to help you students, we are just here, just one step away. Okay, so बच्चों, एकेडमिक्स में तुम्हें जो मार्क्स चाहिए उन मार्क्स के लिए तुम रटो मत, बल्कि कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करो, खुद अपने सेंटेंसेस बनाओ, लिखो। एक बच्चा मुझसे कहता है मैम मुझे ना सब आता है, मैंने सब पढ़ रखा है, मेरा सारा कॉन्सेप्ट क्लियर है, I know everything, बस एक ही प्रॉब्लम है। मैंने बोला बताओ बेटा क्या प्रॉब्लम है? नंबर नहीं आते टेस्ट में।
क्या आप मानोगे ये बात? सब आता है और टेस्ट में नंबर नहीं आते, क्यों भला? इतना घबराहट, एग्जाम से डर, कौन मानेगा कि आपको सब आता है? बताइए, मार्क्स आपके नहीं आएंगे तो कौन मानेगा कि आपको सब कुछ आता है? किस किस को एक्सप्लेनेशन दोगे, मुझे आता था पर उस दिन मैं नहीं लिख पाया, मेरे सर में दर्द हो गया, आप कोई भी रीजन दोगे nobody will believe, because what matters at the end is the result. Result matters and this academic scores really matters. आपको कितना आया है ये तभी पता चलेगा जब हम आपको टेस्ट करेंगे, आपकी एबिलिटीज को एनालाइज करेंगे, आपके स्किल सेट को जानने की कोशिश करेंगे, इस बच्चे को कितना आता है, जो आता है वो लिख पाता है कि नहीं, लिखा तो ठीक से लिखा कि नहीं। और जब बढ़िया तरीके से आप अपने मन की बात, कॉन्सेप्ट को क्लियर करके सामने प्रेजेंट कर दोगे तो फिर आपको भी बहुत खुशी होगी और आपके टीचर को भी, एंड सबसे ज्यादा आपके पेरेंट्स को, है ना। तो टेस्ट करनी है एबिलिटीज को, मार्क्स अच्छे लाने हैं, तो एक चीज आपको समझनी होगी। आप जब आपको कोई टेस्ट करे और आपके नंबर कमाए तो जो बेइज्जती महसूस होती है ना, वो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि कितनी है। आप सोचो जब आप मम्मी पापा के साथ कहीं बाहर जाओ, लोग सबसे पहले ये सवाल पूछते हैं, बच्चे क्या करते हैं, कौन सी क्लास में है, कितने मार्क्स आए। वो कितने मार्क्स आए ये सवाल पूछते ही क्या आपका चेहरा मुरझा जाएगा, निराश हो जाओगे आप? क्या आपके पेरेंट्स को नजरें झुकानी पड़ेगी? आप ऐसा चाहते हो? नहीं ना। उस सवाल का भी डट के खुशी से जवाब देना है, हमें उसकी तैयारी करनी है। We do many things for our parents and this is one of the most important thing which they expect from you. वो चाहते हैं कि वो खुशी से आपके मार्क्स बताएं, क्योंकि इस उम्र में राइट now आपके लिए जो जरूरी है वो यही तो है, पढ़ाई, education. Good quality education is needed students, और उसके लिए मेहनत लगेगी एंड आपको वो मेहनत करनी होगी अपने सुनहरे कल के लिए, अपने अच्छे भविष्य के लिए। जब एकेडमिक्स में अच्छा स्कोर कर जाओगे तो बहुत खुशी होगी, और अगर कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए तो, तो वाह भाई वाह, जिंदगी मस्त हो जाएगी। सच्ची बता रही हूँ मैं। आप सोचो सारे बच्चे बैठ के पढ़ रहे हैं और आपको पहले से आता हो, मजा आएगा कि नहीं? लोग आपसे आके डाउट पूछें, आप उनको समझाओ, टीचर जब सवाल पूछे सिर्फ आपको जवाब आता हो, तो सोचो कैसा लगता है। वो खुशी ही अलग है ना। इतनी खुशी तब नहीं होती जब बैंक अकाउंट में पैसे हो इतने सारे, पर जब आप एक सवाल का सही जवाब सबके सामने दे पाओ, वो खुशी ही अलग है। उसको आप मतलब नाप ही नहीं सकते, इतनी खुशी महसूस होती है, है ना। तो जब हमने जाना कि academics plays a very important role और उसमें कॉन्सेप्ट्स ऑल्सो प्ले इंपॉर्टेंट रोल, अब वक्त आ गया है बच्चों ओवरऑल ग्रोथ का। जैसे कि मैंने कहा, आपकी पर्सनैलिटी को है डेवलप करना, आपकी पर्सनैलिटी को डेवलप करना जरूरी है। सोचिए जरा एक बार कि आप के 98% डिग्री है, मतलब आपके पॉकेट में है, पर आप जब चलो बहुत निराश से लगो, आप बात करो तो आप हिचकिचाओ, आपको लोगों से बात करने में डर लगे, आप हमेशा सैड और अनवांटेड और इग्नोरिंग से मूड में रहो, तो लोग क्या कहेंगे? मार्क्स का क्या फायदा? आप समझ रहे हो इस बात को? आपको अपने आप को ऐसा बनाना होगा कि जब आप चलो, जब आप किसी कमरे में जाओ तो लोग आपसे मिलकर खुश हों, वो ये समझे कि बच्चे में बड़ा ज्ञान है, बहुत कॉन्फिडेंट है, बहुत प्यारा बच्चा है, कितना एक्टिव है। वो सारी चीजें चाहेंगे आपके पेरेंट्स आपसे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसकी एक्सपेक्टेशन आजकल हर पेरेंट करता है कि मेरा बच्चा बहुत ही प्यारी English बोले, फर्राटेदार English बोले, जिसे हम कहते हैं। They want their student, their child to speak fluent English. और उससे भी आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। अगर आपको अच्छी English आती है तो बताइए आप कितने कॉन्फिडेंट हो गए कहीं भी जाने से, किसी से भी मिलने से, हो गया नहीं? बच्चों, नंबर जरूरी है, marks matters, but there are many other things which matters. Overall personality development really matters. When you go somewhere you should not hide. आपको छुपने की जरूरत ना पड़े जब आपसे कोई मिलने आए। इसके लिए आपको अपने आप को सक्षम बनाना होगा, केपेबल बनाना होगा। ओवरऑल ग्रोथ में आपको अपनी फैमिली का मानना होगा, उनको सपोर्ट करना होगा, उनकी कही हुई मान आपको माननी होगी और वो आपको सपोर्ट करेंगे। और हम बहुत सारे एजुकेटर्स हैं, टीचर्स हैं, गाइड्स हैं, मेंटोर्स हैं जो अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करके आपको और बेहतर इंसान बना सकते हैं। फायदा उठाइए बच्चों, फायदा उठाइए। एक बात मैं आपसे कहना चाहूंगी, आपको ना एक चीज करनी जरूरी है, जहां भी फायदा दिखे आपको एक स्टेप आगे बढ़ाना चाहिए, because you have to be in a successful profitable position. जहां नुकसान ही नुकसान है वहां आप रहना चाहोगे? सोचिए जरा, आप किसी को सौ रुपए देके क्या दस रुपए की चीज लाओगे? नहीं, वापस मांगोगे नब्बे रुपए। तो फिर आप बताइए कि आप पढ़ाई करने जाओ, पढ़ो और उनका पूरा फायदा ना उठाओ तो ठीक लगेगा? नहीं ना। एक ओवरऑल पर्सनैलिटी का ही हिस्सा है ये। पूरी मेहनत करो और हर चीज का फायदा उठाओ जो आपके लिए फायदेमंद है। And yes, it's not being selfish at all. Selfish नहीं है। अपनी जिंदगी बनाना क्या सेल्फिश है बच्चों? अपने फ्यूचर का सोचना क्या सेल्फिश है? बिल्कुल नहीं। मस्ती, खेलकूद, भाग दौड़ सब बढ़िया है, but at the end what matters is success, and for success you need to put in efforts. Overall आपकी डेवलपमेंट होनी चाहिए, आपकी ग्रोथ होनी चाहिए, पढ़ाई में भी, बातों में भी, वक्त आने पर अपने आप को प्रेजेंट करने में भी, राइटिंग स्किल्स भी अच्छे होनी चाहिए, बोलना भी अच्छा आना चाहिए, लिखना भी अच्छा आना चाहिए, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली You should not get scared in front of strangers. आपके साथ ऐसा होता है जब आप कहीं बाहर घूमने जाओ तो मम्मी पापा कहते थे कितना प्यारा बच्चा, कितने नंबर अच्छे लाया है, कितनी अच्छी English बोलता है। एक छोटा सा बच्चा दो साल का अगर English बोले तो लोग कितने खुश हो जाते हैं, देखो कितनी चटर पटर English बोल रहा है। और अगर आप बोलोगे तो सोचिए जरा कितनी खुशी होगी आपके पेरेंट्स को। सो बच्चों, आप अपने ओवरऑल डेवलपमेंट पर ध्यान दीजिए कि मेरी कहाँ कमी है, मेरी वीकनेस क्या है, उस वीकनेस को फाइंड आउट करो and then work on this weakness. बेटा आप सीख सकते हो, वक्त लगाओगे, एफर्ट डालोगे तो हर मुश्किल चीज को हम वक्त देकर एफर्ट डालकर आसान कर सकते हैं। आपकी ओवरऑल ग्रोथ में बहुत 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 ध्यान रखने की जरूरत है। मार्क्स पे भी ध्यान दीजिए, अपनी ओवरऑल पर्सनैलिटी पे भी, आपका लहजा कैसा है बात करने का, बड़ों से मिलकर आप कैसे बात करते हो, अपना काम निकलवाने के लिए आप किसी को कैसे प्यार से कन्विंस कर सकते हो। Many things matters. So students, now is the time to work on your overall growth. Understand yourself, find out your weakness, what is your strength, what is your weakness, analysis करो अपना और फिर अपनी कमियों को कम करते चले जाओ, हो जाएगा। मदद लगेगी अपने पेरेंट्स की, अपने वेल विशर्स की, अपने टीचर्स की, और जो आपकी मदद करना चाहे उसकी कदर करो और उसकी मदद खुशी-खुशी लो। है ना बच्चों, बात अच्छी लगी कि नहीं? खेल कूद करना है, पढ़ाई भी करनी है, मस्ती के साथ करनी है और फाइनेंशियली हम अफोर्ड नहीं कर पा रहे, तो उसके लिए एक बहुत अच्छा, एक बहुत ही नायाब आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सॉल्यूशन हम लेके आए हैं, नींव बैच। आपकी नींव को मजबूत बनाने के लिए एक बहुत ही प्यारी फाउंडेशन है, एक टीम है जो आपके लिए दिन भर काम करेगी और आपके लिए नए-नए आइडियाज सोच कर लाएगी ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाए और आपकी हर मुश्किल को आसान करने के लिए हर डाउट का जवाब मिल जाएगा। जो आपने सीखा उसका टेस्ट ले लिया जाएगा ताकि पता चल जाए कि कहाँ कमी है। And yes students, with consistent efforts, with consistent efforts and positive attitude, you can surely be a successful person after class 9th. एक खुशी मिलेगी आपको, मैंने 9th बड़े अच्छे से कंप्लीट कर ली है, सारे सब्जेक्ट्स मुझे अच्छे से आते हैं। हम आपकी मदद करने को तैयार हैं। आप सभी बच्चे अगर चाह रहे हो कि मैं देखना चाहूं कि यहाँ होता क्या है, पढ़ना कैसे है, सारे सब्जेक्ट्स होंगे क्या, मुझे बोलना ही नहीं आता मैम, मुझे ना टीचर से डाउट पूछने में डर लगता है, इन सभी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन इस एक जगह आपको मिल जाएगा बच्चों। Concept clearance, doubt clearance, test, analysis of yourself and overall growth, all the things will be happening and good academic result is sure shot.
तो आप बिल्कुल बहुत खुशी से नींव बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और इस टीम के साथ जुड़ सकते हैं टू गेट गुड रिजल्ट्स। और मैं एक बात कहूंगी, इस class 9th की इंपॉर्टेंस को समझते हुए, मनी की वैल्यू को भी समझते हुए, आपके लिए काफी अफोर्डेबल प्राइसेस में ये लाया गया है बच्चों। It's only rupees 1500 and completely up to you, ये आपकी मर्जी है, आप वो कर सकते हैं जो आप करना चाहते हैं। एक बात, सबसे जरूरी बात, जाते जाते मैं ये कहना चाहूंगी कि बच्चों, आप जीतना चाहते हो, विनर बनना चाहते हो, जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हो, तो आखिरी में कुछ नहीं होता। एक रात पहले नहीं हो पाएगा, चमत्कार नहीं होने वाला, मेहनत पहले से करनी पड़ती है। विनर्स टेक अर्ली स्टेप्स। पहले ही आपको सोचना होगा, प्लान करना होगा, पेरेंट्स को भी बच्चों को भी सोचना होगा कि मुझे किस तरफ जाना है, बच्चे के लिए क्या ठीक रहेगा, किस चीज में वो कंफर्टेबल है, उसका इंटरेस्ट किस चीज में है। इन सभी सवालों के जवाब ढूंढिए और वक्त पर ही अर्ली स्टेप ले लीजिए ताकि आगे जाकर आपको डिफिकल्टीज का सामना ना करना पड़े। Everybody who is listening to me, please understand one thing, to achieve success, you just can't sit down. You have to make efforts and take early steps. Planning करनी पड़ती है, बिना प्लान के बताइए रिजल्ट कैसे आएगा। So these early steps will surely, surely, surely show the results. फल मिलेगा आपको। क्लास 11th में जब आप कॉन्फिडेंट महसूस करोगे, जल्दी जल्दी आप चीजें सीख पाओगे, क्योंकि आपकी class 9th और 10th स्ट्रांग है। आपका हर सपना, चाहे वो इंजीनियर बनने का हो, डॉक्टर बनने का हो, मेडिकली किसी और फील्ड में आपको जाना है, anything which you want to do is possible only if your foundation is strong. If your foundation is strong. Strong foundation के लिए अब सही वक्त है। आप यहाँ फर्स्ट होना चाहते हो, जीतना चाहते हो, विनर बनना चाहते हो, और जो स्टेप्स हैं जो धीरे-धीरे आपको सक्सेस की ओर ले जाएंगे, पहला स्टेप अगर बढ़िया रहा तो मजा नहीं आ जाएगा? पूरी कोशिश होगी बच्चों कि आपकी हर प्रॉब्लम का समाधान आपको यहाँ मिले। एंड यस, पढ़ाई करें, खुश रहें, मन लगाएं, और यस, बहुत जरूरी बात है, बड़ों की इज्जत करें, उनकी कदर करें जो आपके लिए सोच रहे हैं, वैल्यू करें टीचर्स की, एल्डर्स की और हर उस इंसान की जो आपका भला चाहता है। And yes students, it is possible. चाहे कैसा भी वक्त हो, कितनी भी नेगेटिविटी हो हर जगह, चाहे कुछ ना आता हो, फिर भी एक डिसीजन आपको सक्सेस की ओर लेकर जा सकता है। और उस एक डिसीजन के लिए बस एक विचार, हिम्मत करनी पड़ेगी, and you will surely achieve what you want to achieve. सभी बच्चों को, सभी पेरेंट्स को मैं यही कहना चाहूंगी कि अपना बेस्ट देने के लिए प्लानिंग करनी पड़ती है। उस प्लानिंग में हमें बहुत खुशी होगी अगर हम आपका योगदान दे सके, बच्चे के बेहतर कल में हम मदद कर सके। So me Pooja signing off and thank you so much for your time.